christophejaffrelot की पुस्तक भीमराव अंबेडकर एक जीवनी जाति उन्मूलन का संघर्ष एवं विश्लेषण के पिछले एपिसोड में हम चर्चा कर रहे थे कि किस तरीके से डॉक्टर अंबेडकर के जो विचार हैं जाति व्यवस्था को लेकर वो बिल्कुल अलग हैं पाश्चात्य चिंतकों से। पाश्चात्य चिंतकों ने ये तो माना है कि यहाँ पर जातिगत भेदभाव होता है और जातिगत भेदभाव के चलते ऊपर की जातियां जो हैं वो निचली जातियों को दबाती हैं अपने वर्चस्व के चलते, लेकिन यहाँ जातिगत उत्पीड़न भी होता है, इस बात को वे नजरअंदाज कर जाती हैं और डॉक्टर अंबेडकर के विचार वहीं से पाश्चात्य चिंतकों से बिल्कुल अलग होते हैं। डॉक्टर अंबेडकर ने इनफैक्ट अपने सारे लिटरेचर को वहीं फोकस किया है कि यहाँ न केवल जातिगत भेदभाव है बल्कि जातिगत भेदभाव के चलते जो जातिगत उत्पीड़न है वो किसी भी सिविल सोसाइटी के लिए सबसे क्रूर और अमानवीय व्यवस्था है, जिसे बड़ी खूब, खूबी से धर्म का जामा पहनाकर ढक दिया गया है। अपनी इसी बात को साबित करने के लिए, लॉजिकल एंड तक ले जाने के लिए वे पुस्तक लिखते हैं हु वर शूद्रास, जो 1947 में पब्लिश हुई थी और ये उनकी मैच्योर बुक्स में से एक है। उसको लिखने से पहले उन्होंने वेदों, खास तौर से ऋग्वेद का बहुत गहन अध्ययन यानी कि डीप स्टडी की है और वहां से उन्हें पुरुष सूक्त मिला जिसमें माइथोलॉजी उन्हें पढ़ने को मिली। माइथोलॉजी क्या होती है मैं कई बार डिस्कस कर चुकी हूं। माइथोलॉजी वो काल्पनिक, इमेजिनरी या मन गढ़ंत कहानियां होती हैं जो समय बीतने के साथ साथ आम जनता के बीच में लोकप्रिय होती हैं और उन्हीं लोकप्रिय कहानियों को आम जनता जो है वो सच्चाई मानने लगती है, लेकिन होती वो काल्पनिक ही है। तो वहां से उन्हें पता चलता है कि कितने सोचे समझे दिमागों की उपज है जाति व्यवस्था। उसमें उन्होंने डिस्क्राइब किया है कि जाति व्यवस्था अपने आप पैदा नहीं हो गई है, इसको लागू करने के लिए बहुत सोच समझकर प्लान्ड तरीके से सोसाइटी में प्लांट किया गया है और हर चीज को सिंबल के तौर पर इस्तेमाल किया गया है। जैसे कि हम बोलते हैं शरीर के सभी अंग जो हैं वो बहुत जरूरी हैं, आंखें जरूरी हैं, नाक जरूरी है, मुंह जरूरी है, हाथ पैर सभी चीज जरूरी हैं। तो एक तरीके से माना जाता है कि सभी अंग बहुत महत्वपूर्ण हैं। ऐसा समझाकर ये लोगों को सिंबोलिज्म के तहत समझा दिया गया है कि आप सब तो इंपॉर्टेंट हैं, लेकिन अंदर ही अंदर उन्हें यह भी बता दिया है कि हम मुंह से निकले हैं तो हम सबसे सम्मानीय हैं, आप पैर से निकले हैं तो आप सबसे निचली पायदान पर हैं। और यहीं पर डॉक्टर अंबेडकर शांत नहीं हो जाते, वो इसके आगे और भी चीजें डिस्कस करते हैं कि जो है परतबद्ध असमानता यानी कि ग्रेडेड इनइक्वालिटी को वो फर्दर डिस्क्राइब करते हैं। अभी ग्रेडेड इनइक्वालिटी क्या है ये हमने पिछले एपिसोड में जाना था, जिसके चलते जो जातियां हैं उनमें भी कई सारी लेयर्स हैं एक दूसरे को दबाने के लिए। उसमें हमने लास्ट में डिस्कस किया था कि किस तरीके से ऊपर की जातियां जो हैं वो निचली जातियों को दबाती हैं और लगातार उनका अपमान करने चलती हैं। तो लास्ट में डॉक्टर अंबेडकर ने अपमान की जगह घृणा शब्द का इस्तेमाल किया था कि एक दिन यही वजह जो है वो टकराहट की वजह बनेगी। ऊपर से जो निचली जातियों को लगातार अपमान किया जाता है, जैसे जैसे ये अपमान बढ़ेगा निचली जातियों में ऊपर की जातियों के लिए घृणा भी बढ़ती चली जाएगी। तो पिछला एपिसोड हमने यहां पर समाप्त किया था और आज का एपिसोड हम यहीं से कंटिन्यू करेंगे। आज का एपिसोड और पिछला एपिसोड दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट है। यदि आपको ये बात समझ में आ जाती है तो जाति व्यवस्था क्यों और कैसे सोसाइटी में प्लांट की गई है और इसका मकसद क्या था, ये सब कुछ भी क्लियर हो जाएगा। तो चलिए मेरे साथ, jay bhim, मैं shalini और आप देख रहे हैं Ambedkarnama। परतबद्ध असमानता की धारणा अंबेडकर की मुख्य समाजशास्त्रीय खोजों में से एक है। फुटनोट 21। इस श्रेणी की अप्रतिम सूक्ष्म चर्चा के लिए देखें ओ हैरिसमिट की इनेग्लेतेई गाजुआ, the cited work, page 16 to 17। उन्नीस सौ सत्तानवे से 2002 में के आर नारायणन भारतीय गणराज्य के राष्ट्रपति रहे। वे दलित जाति से थे और कांग्रेस पार्टी के सदस्य थे। उन्होंने अंबेडकर को निश्चय ही पढ़ा होगा। उन्होंने जाति व्यवस्था के प्रसंग में अंबेडकर की संभवतः इसी उपमा का जिक्र करते हुए लगातार बढ़ते सम्मान की व्यवस्था और अपमान की परतबद्ध व्यवस्था कहा था। Footnote 22, K R Narayanan, souvenir Ambedkar, Lito Morden, in July 1993, page 133। Ambedkar का मानना था कि इस व्यवस्था में सामाजिक परिवर्तन से बचने के लिए जबरदस्त लचीलापन है। अब वो लचीलापन क्या है वो उसे डिस्कस कर रहे हैं इन ग्रेडेड इनइक्वालिटी के जरिए कि कितना लचीलापन है, ये जातियां क्यों खत्म नहीं हो पा रही हैं, इसके ऊपर जरा फोकस कीजिएगा। यदि ये समझ में आता है तो बहुत अच्छी बात है। एपिसोड लंबा भी हो सकता है, पेशेंस बनाए रखिएगा। अगर निचली जातियां अपने उत्पीड़न को उखाड़ फेंकने की स्थिति में नहीं है तो इसका कारण यह नहीं है कि उन्होंने इस सोपान क्रम को आत्मसात और स्वीकार कर लिया है, बल्कि परतबद्ध असमानता की विशिष्टताएं भी इसका एक मुख्य कारण हैं। और ये सब कुछ हमने जाति का विनाश में भी डिस्कस किया था। ऐसा नहीं है कि सिर्फ आपने मान लिया कि आप कमतर हैं और ऊपर की जातियों ने मान लिया कि वो आपसे श्रेष्ठ हैं तो ये व्यवस्था बड़े आराम से काम करेगी, ऐसा नहीं है। यदि ऐसा होता तो गुलामों का जो विद्रोह पाश्चात्य सभ्यता में है भारत में भी हो गया होता।
परतबद्ध असमानता जाति व्यवस्था का केंद्रीय तत्व, अब कैसे ये सुनिए। अंबेडकर सामाजिक समानता के लिए प्रखर हिमायती और कार्यकर्ता थे। उन्होंने इसकी दार्शनिक जड़ों का अध्ययन पश्चिम में अपने प्रवास के दौरान किया था, जहां उन्हें इसके लाभ व्यवहार के धरातल पर दिखाई पड़ रहे थे। उनकी नजर में रिपब्लिक और फ्रांसीसी क्रांति के सारे मूल्य इसी से पैदा होते थे। तो विदेशों के कॉन्टेक्स्ट में यदि आप सोचेंगे तो वहां क्रांति होना बड़ा आसान है। एक निचला वर्ग है, ऊपर का वर्ग जो है वो उन्हें दबा रहा है निचले वर्गों को, और निचला वर्ग जो है इतना दबने के बाद बहुत परेशान हो जाता है और उसका गुस्सा जो है वो क्रांति के तौर पे फूट पड़ता है। लेकिन भारत में ऐसा अब तक क्यों नहीं हुआ, जबकि यहाँ तो लंबी संत परंपरा की एक फेहरिस्त भी साथ साथ चली है, पैरेलल जिसे कहते हैं आइडियोलॉजी, तब भी ये संभव क्यों नहीं हो सका? भाईचारा और मुक्ति असल में व्युत्पन्न यानी कि डेरिवेटिव धारणाएं हैं। इनके मूल में तो समानता और मानव व्यक्तित्व के प्रति सम्मान की धारणाएं ही हैं। भाईचारा और मुक्ति की कल्पना इन्हीं दो मौलिक धारणाओं से खुराक लेती है। अगर हम और नीचे जाएं तो पता चलता है कि सबसे मौलिक धारणा समानता ही है। मनुष्य मात्र के प्रति सम्मान उसी का प्रतिबिंब है। जहां समानता का निषेध होता है वहां बाकी सारी चीजों का भी निषेध स्वाभाविक है। Footnote 23। B R Ambedkar philosophy of Hinduism in doctor Baba Saheb Ambedkar writings and speeches volume 3 Bombay government of Maharashtra 1987 page 66। तो जाहिर सी बात है, जहां समानता का अधिकार होगा वहीं बराबर का सम्मान भी होगा। जहां समानता ही नहीं है तो वहां ना सम्मान होगा और ना ही कुछ और होगा। हमेशा दबाने की, दबाकर रखने की ही बात होगी। वह फ्रांसीसी या अमेरिकी समतावाद के साथ एक उत्कट व्यक्तिवाद को भी स्वाभाविक रूप के साथ लेकर चलते थे। व्यक्तिवाद के प्रति यह आस्था उनकी निजी सरगर्मियों में भी देखी जा सकती है, मगर उनकी यह आस्था जाति व्यवस्था जो कि किसी भी व्यक्ति को व्यक्तिगत पहचान नहीं देती और केवल उसके जन्म के समूह पर ही ध्यान देती है कि आलोचना में भी परिलक्षित होती है। अब इसका क्या मतलब हुआ? सिर्फ समानता काफी नहीं है, व्यक्ति की व्यक्तिगत पहचान भी जरूरी है। अब इसको इस तरीके से समझिए कि डॉक्टर अंबेडकर ने जो संविधान लिखा उसमें सभी धर्मों को और सभी जातियों को और सभी लिंगों को एक बराबर समानता का अधिकार दिया है और सभी के लिए कोई किसी के अधिकार को दबाए नहीं, छीने नहीं, ऐसा प्रोविजन कर रखा है संविधान में। लेकिन फिर भी उन्हें एक जाति के बैरिकेड के अंदर रखकर ही देखा जा देखा जाता है। कभी भी उन्हें राष्ट्रीय नेता के तौर पर नहीं मान, समझा जाता और राष्ट्रीय चिंतक के तौर पर तो बिल्कुल ही नहीं समझा जाता। उन्हें हमेशा दलितों का नेता ही कहकर बुलाया जाता है। ये उनके व्यक्तित्व के साथ सरासर नाइंसाफी है। तो यही एग्जाम्पल यहां पर आप रखकर देख सकते हैं।
मगर अंबेडकर व्यक्तिवादी समाजों की तथाकथित समग्र समाजों और समानता की असमानता के साथ विषमता सिद्ध करने पर ही संतुष्ट नहीं होते। वे आगे जाकर परंपरागत असमानता और परतबद्ध असमानता में भी फर्क करते हैं। तो यहां पर वो चुप नहीं बैठते। जैसा कि अभी मैंने बताया कि यहां पर जाति जो है हमेशा हावी रहती है, व्यक्ति कितना भी काबिल क्यों ना हो वो राष्ट्रीय नेता के स्तर पर नहीं गिना जाएगा, उसे हमेशा जाति के स्तर पर ही गिना जाएगा। तो डॉक्टर, ये तो हुआ परंपरागत रूप। डॉक्टर अंबेडकर इस परंपरागत रूप से ही सेटिस्फाइड नहीं होते हैं। वो कहते हैं इसमें भी बहुत सारी लेयर्स हैं और दोनों एक दूसरे से अलग हैं। कैसे, अब ये समझिए, और ये सबसे अहम पार्ट है इस वीडियो का। उनके मुताबिक परतबद्ध असमानता परंपरागत असमानता से कम से कम दो गुना ज्यादा खतरनाक होती है। फुटनोट 23 और 24 में आप एक साथ पढ़ती हूं। फुटनोट 23 बी आर अम्बे, ये हमने पढ़ लिया था। Footnote 24 again B R Ambedkar revolution in एबिट page 320। असमानता की सामान्य धारणा में हम एक ऐसी सामाजिक स्थिति की कल्पना करते हैं जहां प्रभुत्वशाली समूह एक दूसरे से टकराते हैं। जैसे औद्योगिक समाजों में मजदूर वर्ग पूंजीवादी वर्ग के विरुद्ध संघर्ष छेड़ता है। पुराने निजाम यानी कि ऑन्शिये रिजीम, फ्रांस की क्रांतिपूर्व व्यवस्था में थर्ड स्टेट के लोग कुलीन वर्ग और राजा के खिलाफ खड़े हो सकते थे, मगर बकौल अंबेडकर एक जातिग्रस्त समाज जिस प्रकार की असमानता से जूझता है वह बिल्कुल अलग तरह की असमानता होती है, क्योंकि उसका तर्क अधीनस्थ समूह को भी विभाजित कर देता है और इस तरह उन्हें एकजुट होकर उत्पीड़क को उखाड़ फेंकने से रोक देता है। कहने का मतलब यह है कि सारा खेल जो है वो माइंडसेट का है। ब्राह्मणों ने जाति व्यवस्था सुचारू रूप से काम करे इसके लिए हर एक को एक खास किस्म के माइंडसेट में बांध दिया है। तो विदेशों में जैसे कि अगर पूंजीवाद है, बड़ा अच्छा एग्जाम्पल डॉक्टर अंबेडकर दे रहे हैं कि पूंजीवाद जो है उसमें जो मालिक होता है और जो मजदूर होता है उन दोनों में आपस में टकराहट हो सकती है। ये तो सिर्फ दो ही वर्गों का संघर्ष हुआ, लेकिन भारत के संदर्भों में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अब वो कैसे लेयर्स डिफाइन कर रहे हैं ये सुनिए। परतबद्ध असमानता की व्यवस्था में पीड़ित पक्ष किसी समान स्तर पर नहीं होते। ऐसा केवल तभी हो सकता है जब व्यवस्था सिर्फ ऊंचे और नीचे लोगों से मिलकर बनी हो। परतबद्ध असमानता की व्यवस्था में ऐसा नहीं होगा। यहाँ कुछ सर्वोच्च होते हैं विद इन ब्रैकेट ब्राह्मण, इन सर्वोच्च के नीचे उच्च होते हैं यानी कि क्षत्रिय, उच्च के नीचे कम उच्च होते हैं यानी कि वैश्य, और कम उच्च के नीचे निम्न होते हैं यानी कि शूद्र, और निम्न के नीचे निम्नतम होते हैं यानी कि अछूत।
जो सर्वोच्च हैं उनके विरुद्ध सबकी शिकायतें हैं, उसको सभी ध्वस्त करना चाहते हैं, मगर वे कभी आपस में एकजुट नहीं होते। क्यों नहीं होते? जो उच्च है वह उच्चतर से छुटकारा पाना चाहता है, मगर कम उच्च, निम्न और निम्नतम के से हाथ नहीं मिलाना चाहता, क्योंकि उसे भय है कि कहीं वो भी उसके स्तर पर आकर उसके सामने उसके समान ना हो जाएं। जो कम उच्च है वह उच्चतर और सर्वोच्च को उखाड़ फेंकना चाहते हैं, मगर निम्न और निम्नतर के साथ हाथ नहीं मिलाना चाहते हैं, क्योंकि उसे भय है कि कहीं वे भी उसकी हैसियत में आकर उसके बराबर ना हो जाएं। जो निम्न है वे सर्वोच्च, उच्च और उच्चतर को गिरा देना चाहते हैं, मगर वे इस डर से निम्नतम के साथ हाथ नहीं मिलाना चाहते कि कहीं वह भी ऊपर आकर उसके समक्ष न हो जाए, समकक्ष न हो जाए। परतबद्ध असमानता की इस व्यवस्था में कोई भी वर्ग पूरी तरह आधिकारिक अधिकार रहित वर्ग नहीं होता, सिवाय उस वर्ग के जो कि सबसे निचली पायदान पर स्थित है। बाकी सारे वर्गों के अधिकार परतबद्ध या श्रेणीबद्ध हैं। यहां तक कि जो निम्न है वे भी निम्नतम के मुकाबले एक संपन्न वर्ग हैं। चूंकि हर वर्ग के पास कुछ सापेक्ष अधिकार है, इसलिए हर वर्ग उस व्यवस्था को बनाए रखना चाहता है। फुटनोट 25 अभी सबको डिस्क्राइब करती हूं। बी आर अंबेडकर अनटचेबल्स और the children of India's ghetto in Maharashtra, in doctor Baba Saheb Ambedkar writings and speeches volume 5, Bombay government of Maharashtra 1989, page 101 to 102। अब इसे समझिए। वैसे तो इसमें समझाने लायक कुछ भी नहीं है, ये हम सभी जानते हैं। अब वो इस चीज को बता रहे हैं कि क्यों ये जाति व्यवस्था खत्म नहीं हो सकी। ब्राह्मण को यदि क्षत्रिय हटाना चाहता है, वो हटाना तो चाहता है, वो ब्राह्मण को हटाकर खुद ऊंचे पायदान पर जाना चाहता है, लेकिन फिर भी वो वैश्य, शूद्र और अस्पृश्य से हाथ नहीं मिलाना चाहता। क्यों? क्योंकि उसे डर है कि अगर इनसे हाथ मिला लिया तो कल को ये भी मेरे समान हो जाएंगे। तो समानता का अधिकार कोई किसी को देना नहीं चाहता। इसको बहुत अच्छी तरीके से अब आप समझ सकते हैं। अक्सर हम लोग कहते हैं ना कि क्यों ब्राह्मणों से भी ज्यादा जो है वो शूद्र छुआछात मानते हैं और सबसे ज्यादा अस्पृश्यों पे जुल्म जो है वो शूद्र करते हैं। अक्सर लोग ऐसा कमेंट सेक्शन में लिखते रहते हैं। उसकी वजह अब आप ये मान लीजिए, आपके माइंड को इस तरह सेट या फिक्स कर दिया गया है कि आप एक इस जातिवादी मशीनरी का ऐसा कलपुर्जा है जिसे एक खास काम के लिए फिट कर दिया गया है। इसे एक मशीन के तरीके से समझिए जिसमें हर कलपुर्जा एक खास काम के लिए बनाया जाता है। कोई पुर्जा बहुत बड़ा है, कोई छोटा है, लेकिन सभी इंपॉर्टेंट होते हैं इस मशीनरी को चलाने के लिए।
लेकिन उसका स्विच किसी एक के ही पास होता है और वो यहाँ पर जाति व्यवस्था का स्विच जो है वो ब्राह्मणों के हाथ में है और वो उसे चला रहे हैं और बड़े सक्सेसफुली चला रहे हैं। और सबकी दिमाग की कंडीशनिंग ऐसी कर दी है कि एक जो है वो दूसरे को दबाने में यकीन रखता है। यहाँ अंबेडकर, मुझे उम्मीद है कि मैं अपनी बात अच्छी तरीके से आप लोगों को समझा पा रही हूँ। प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा जहां कोई क्लेरिफिकेशन चाहिए हो। यहाँ अंबेडकर जाति व्यवस्था की सबसे शक्तिशाली यांत्रिकी को बेपर्दा करते हैं, मगर वह अपनी व्याख्या को उसकी तार्किक परिणति तक अभी भी नहीं ले जाते हैं। मतलब अभी कंक्लूजन आना बाकी है। अभी वह केवल वर्णों वर्णों पर ही ध्यान दे रहे हैं, मानो समाज उन्हीं से बना हो। मगर यदि ऐसा होता तो शूद्र सबसे ऊंची जातियों को कब के हाशिए पर ढकेल चुके होते, क्योंकि जैसा कि ब्रिटिश जनगणना के आंकड़ों से पता चलता है उस समय भी हिंदू आबादी में आधे से ज्यादा शूद्र ही थे। अब डॉक्टर अंबेडकर सबसे इंपॉर्टेंट मुद्दे के ऊपर आते हैं। हमने पढ़ा था आखिरी जातिगत जनगणना कब हुई थी, 1931, 1931 में, जिसमें किस जाति का कितना प्रतिशत है ये हमने पढ़ा था महाराष्ट्र के कॉन्टेक्स्ट में ऑफ कोर्स। और अब जो सबसे मेन बात है डॉक्टर अंबेडकर कह रहे हैं कि अगर खाली वर्णों तक ही बात सीमित होती तो कब का शूद्रों ने ब्राह्मणों को डिसोन कर दिया होता जाति व्यवस्था से, लेकिन वो अब तक क्यों नहीं कर सके, जबकि जातिगत जनगणना बताती है कि सबसे ज्यादा आबादी जो है वो शूद्रों की है। और इसको आप जातिगत जनगणना से जोड़कर भी देख सकते हैं कि क्यों सरकारें हमेशा बचती हैं जातिगत जनगणना से, ताकि शूद्रों को या दूसरी निचली जातियों को अपनी ताकत का असली अंदाजा ना मिल सके, सही सही अंदाजा वो ना ले सके कि आखिर वो है कितने प्रतिशत में। दरअसल यहाँ वे जिस यांत्रिकी का ब्यौरा दे रहे हैं वह जातियों के स्तर पर भी पुनरुत्पादित होती है। हर वर्ण भी असंख्य जातियों में बट जाता है, उनके बीच भी ऊंच नीच का क्रम हैसियत के स्तरों पर ही आश्रित रहता है। हर वर्ण जो है वो कई कई जातियों में बटा हुआ है। कैसे सुनिए। नतीजा, एक सख्त शाकाहारी ब्राह्मण जाति अंडा या मछली खाने वाले ब्राह्मणों के मुकाबले श्रेष्ठ होने का दावा कर सकती है। विभेदीकरण की प्रक्रिया प्रक्रिया जातियों के भीतर भी बखूबी देखी जाती है। उदाहरण के लिए बाल काटने वालों की जाति में एक तबका ऐसा है जिसकी स्त्रियों ने दूसरों के घरों में दाई का काम करना छोड़ दिया है। यह काम गंदा माना जाता है, इसलिए यह समूह खुद को अपनी ही जाति के उन परिवारों से उच्चतर मानता है जिनकी स्त्रियां अभी भी दूसरे घरों में बच्चे पैदा कराने बच्चे पैदा करवाती हैं। यानी कि जचकी को बाल काटने वाले, यानी कि नाई लोगों की औरतें, पहले सभी औरतें जचकी करवाया करती थी, दाई का काम किया करती थी, और जिन परिवारों ने की औरतों ने दाई का काम करना बंद कर दिया है वो उन परिवारों को नीचा मान रही हैं जहां अभी भी दाई का काम चलता है।
इस प्रकार विधर्मीपन की कसौटी के आधार पर ये दोनों उपजातियां एंडोगेम्स उपजाति बन जा बनती जा रही हैं। फुटनोट 26। हैरी श्मिट के अनुसार यहाँ भारतीय समाज छोटे छोटे भेदों का जुनून में डूबा हुआ है। फुटनोट 27, 26 और 27 एक साथ पढ़ते हैं। 26, इस बिंदु पर देखें जे एल चैम्बार्ड की ले कास्ट क्लान लाह मॉडेर्न लियाह dans la vie politique et économique, Revue économique sociale, September 1967। Footnote 27, O Herrenschmidt की एनेग्लेतेई गाजवा, पेज 14। सामाजिक श्रेणी क्रम के निचले स्तरों पर यह आग्रह और भी तीखा हो जाता है, जहां व्यक-, प्रत्येक व्यक्ति को इस बात की और भी गहरी चाह रहती है कि कोई उससे भी कम हैसियत वाला हो, कोई उससे भी नीचे हो। तो यहाँ पर पंडित हजारी प्रसाद द्विवेदी की बात याद आती है कि हर जाति अपने से निचली जाति ढूंढ ही लेती है। हिंदी साहित्य के छात्र हूं इसलिए कह रही हूं। अंबेडकर इस यथार्थ को चिन्हित करने वाले और अस्पृश्यों के बीच ऐसी भेदों की निंदा करने वाले पहले व्यक्ति थे। डॉक्टर अंबेडकर से पहले इन लेयर्स को कभी किसी और ने ना तो ध्यान दिया और ना ही डिस्कस किया। तो सोचिए कितना पढ़ा लिखा होगा इन्होंने और किस तरीके से इतना सब कुछ डिस्कस करने के लिए उस लेवल का एक्सपोजर भी चाहिए। परिवार में एक पढ़ाई लिखाई की परंपरा भी होनी चाहिए, आपके खुद के अंदर भी पढ़ने की परंपरा होनी चाहिए और बाहर जाकर दुनिया देखने का जो एक, अ, संजोग है वो भी होना चाहिए और सुधार करने की, समाज को सुधारने की एक चाहत जो जुनून की हद तक हो वो भी होनी चाहिए। और ये सब कुछ एक साथ डॉक्टर अंबेडकर के अंदर था। ये सब कुछ डॉक्टर अंबेडकर इसीलिए कर सके क्योंकि उन्होंने उतनी पढ़ाई लिखाई करी। एक बार फिर दोहरा देती हूँ, शिक्षा का या पढ़ने लिखने का कोई दूसरा विकल्प नहीं है। सबसे पहले शिक्षित बनिए, उसके बाद सोचने समझने की ताकत जब आएगी आप अपना रास्ता खुद चुन लेंगे। किसी संगठन या किसी व्यक्ति को आपको निशा, दिशा निर्देश नहीं देनी पड़ेगी। अंबेडकर की राय में अस्पृश्य एक विभाजित समूह है जो उसी जाति व्यवस्था से संक्रमित हैं जिसमें वे भी उतनी ही आस्था रखते हैं जितनी सवर्ण हिंदू रखते थे। अस्पृश्यों के बीच मौजूद जाति व्यवस्था ने परस्पर प्रतिद्वंदिता और ईर्ष्या को जन्म दिया है और इससे साझा कार्रवाइयों को असंभव बना दिया है। Footnote 28। B R Ambedkar held at bay in Doctor Ambedkar writings and speeches volume 5, cited work page 266।
23 अक्टूबर 1928 को साइमन कमीशन के सामने अपना पक्ष रखते हुए उन्होंने काफी कड़वाहट के साथ कहा था कि सवर्ण हिंदुओं ने अपना जहर शेष, यानी कि शेष मतलब समाज में भी फैला दिया है। Footnote 29। Doctor Baba Saheb Ambedkar writings and speeches volume 2, Bombay government of Maharashtra 1982, page 489। उसी समय उन्होंने ब्राह्मणों का उदाहरण देते हुए सिद्धांत की व्याख्या की जिसके अनुसार अगर जाति यथार्थ है तो वह एक समूह को विखंडित करके ही अस्तित्व में रह सकती है। जाति की सबसे अद्भुत विशेषता है विभाजन करना और खंडित करना। B R Ambedkar the curse of caste in doctor Baba Saheb Ambedkar writings and speeches volume 5, cited work page 211। तो डॉक्टर अंबेडकर ने सबसे पहले ये बात कही थी जाति व्यवस्था को लेकर के ब्राह्मणों ने इसे डिवाइड एंड रूल, फूट डालो शासन करो की नीति, जिसे हम अंग्रेजों पर थोप देते हैं, वो दरअसल सबसे पहले जाति व्यवस्था लागू करने वालों ने अपनाई थी। वह इस बात से खास तौर से व्यथित थे कि महाराष्ट्र में महार और मांग समुदायों के लोग आपस में विवाह तक नहीं करते। इसके अलावा वे खुद को गैर महार दलितों के प्रतिनिधि के रूप में भी स्थापित नहीं कर पाए थे। उस समय भी लोग उन्हें महार का प्रतिनिधि ही समझते थे। वे समझ ही नहीं पाते थे कि ये मांगों, चमारों और बाकी अस्पृश्य जातियों का भी प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। तो ये एक कॉन्ट्राडिक्शन है समाज में, विडंबना ही कही जाएगी। ये बात समझते समझते भी पूरा एक शतक बीतने जा रहा है। जब ये राइटिंग लिखी गई होगी उसके हिसाब से सोचे तो आज बस शतक ही हो गया समझिए। मांग और चांभार की पार्टी में ज्यादा संख्या में वह शामिल नहीं हुए, उनकी संख्या में महा सॉरी मांग और चांभार उनकी पार्टी में ज्यादा संख्या में शामिल नहीं हुए। इससे भी जाति व्यवस्था के बारे में अंबेडकर की धारणा और पुष्ट हुई, यथा इसमें स्व संरक्षण की यांत्रिकी समाहित और स्थापित है। इनमें भी ऊंच नीच है। यदि आपको इंसिडेंस याद होगा, हमने फर्स्ट चैप्टर में पढ़ा था कि जो महार होते हैं उन्होंने मांगों को अपने कुएं से पानी भरने से रोक दिया था कि महार तो नीचे जाती है, इसलिए आप उनके कुएं से पानी ना भरें। सारतः अंबेडकर ने जाति का एक ऐसा सिद्धांत प्रस्तुत किया जिसमें मौजूदा मानवशास्त्र यानी कि एंथ्रोपोलॉजी के बहुत सारे पहलुओं का पूर्वानुमान मिलता है। उनके अनुसार जातियां सिर्फ एक व्यवस्था के रूप में विद्यमान रह पाती हैं। ब्राह्मणों के मूल्य ही निर्णायक रूप से तय करते हैं कि निचली जातियों के लिए क्या सही है और इस पूर्वा पूर्वतावाद का सबसे व्यापक साक्ष्य संस्कृतिकरण की प्रक्रिया में मिलता है।
तो जब संस्कृताइजेशन की व्याख्या की गई उससे बहुत पहले ही डॉक्टर अंबेडकर इस चीज को लिख चुके थे। चूंकि उनकी राइटिंग्स को बहुत तबीयत से इग्नोर किया गया है, इसलिए ये सारी बातें पहले कभी सामने नहीं आई। और एक जाति दूसरे से निचली जाति ढूंढ लेती है, ये भी सबसे पहले डॉक्टर अंबेडकर ने ही कहा, लेकिन साहित्य में उसको ऐसे बताया जाता है कि ये तो बहुत उम्दा बात जो है पंडित हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कही है, जबकि ये डॉक्टर अंबेडकर के शब्द हैं। इतिहास में और साहित्य को मिलाकर ऐसा घालमेल किया गया है कि उसमें से छांट छांट कर अलग करना बड़ा पेचीदा काम है। कोशिश है कि हम अलग कर सकें, मतलब सच का सच और झूठ का झूठ अलग कर सके। एक छोटी सी कोशिश है AmbedkarNama की। अंतिम मगर बेहद महत्वपूर्ण बात यह है कि जाति का सोपान क्रम परतबद्ध असमानता के लिए बहुत स्पष्ट तर्क को इंगित करता है, जो पक्षपात के सबसे अधिक पीड़ित लोगों को कुलीन समूहों के विरुद्ध सामाजिक गठजोड़ बनाने से रोक देता है। हर कोई इस जाति व्यवस्था से छुटकारा पाना चाहता है, लेकिन इस डर से कभी नहीं पा पाता है कि यार यदि हमने ब्राह्मणों के खिलाफ किया और हमने वैश्य और शूद्रों को अपने साथ ले लिया या अस्पृश्यों को अपने साथ ले लिया तो कल को ये छोटी जातियां हमारे सर पर चढ़ जाएंगी। ऐसी एक आम धारणा है। वो अक्सर छोटी जातियों के लिए ये शब्द आपने फिल्मों में भी ये डायलॉग बहुत सुना हो कि पैर की जूती जो है वो पैर में ही रहनी चाहिए। यही बात लोगों के माइंड में फिक्स कर दी गई है कि पैर की जूती की तरह है छोटी जातियां जो हैं, उसमें शूद्र भी शामिल है। वो अपने आप को अस्पृश्यों से बड़ा मान सकते हैं, मगर जाति व्यवस्था में उनका यही हैसियत है। हेरिन मिस्ट के मुताबिक यही मुख्य कारण था कि यह समाज न केवल क्रांतियों बल्कि सामान्य सुधारों की ओर कदम बढ़ने से भी अक्षम सिद्ध हुआ है। Footnote thirty. O Herrenschmidt इनेग्लेताई गाजवा, साइटेड वर्क पेज ट्वेंटी। फिर भी जाति के उद्गम और यांत्रिकी के अपने विश्लेषण के माध्यम से अंबेडकर ने निचली जातियों में एक विशिष्ट और सम्मानजनक पहचान का बोध भरते हुए इसी क्रांति का मार्ग प्रशस्त करने का प्रयास किया है। और उसी प्रयास के तहत शायद उन्हें कुछ चेंजेस नजर आए होंगे। उन्हें लगा होगा कि कभी तो जाके पढ़ाई लिखाई के चलते लोग इतने सक्षम हो पाएंगे कि उनकी बातों को समझ सकें, इसलिए शायद वह कह पाए होंगे कि आने वाली सदी हमारी है। लेकिन बिना पढ़ाई लिखाई के ये पॉसिबल नहीं है। आने वाली सदी हमारी होगी के साथ साथ उन्होंने ये भी कहा था कि बिना ज्ञान के यदि लड़ने गए तो हार निश्चित है। तो पढ़ाई लिखाई का अगेन कोई विकल्प नहीं है। यहाँ पर आज का एपिसोड हम विराम देते हैं और अगले एपिसोड में आपसे फिर भेंट होगी। मुझे उम्मीद है कि अब तक की सारी ही बातें आपको ठीक से मैं समझा पाई हूं, लेकिन फिर भी कुछ रह गया हो तो आप प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। मिलते हैं अगले एपिसोड में। AmbedkarNama को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।